रितिक रोशन के खिलाफ हाइदराबाद में फाइल किया गया चीटिंग का केस रितिक पर एक शक्स ने लगाया चीटिंग का आरू दरसल रितिक एक पिटनिस चेन के ब्रांड अमबासिडर है और रितिक के खिलाफ केस फाइल करने वाले शक्स का कहना है कि उनसे पैसे लेकर उन्हें नहीं दी गई promised service इस शक्स ने अपने complain में कहा है कि इस fitness chain ने रितिक का चेहरा दिखा कर उन्हें बहुत सारे promises किये थे लेकिन उन्होंने अपने promises को नहीं निभाया जबकि उन्होंने पूरी payment कर दी थी पुलीस ने इस मामले को दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। लेकिन इस फिटनेस चेन ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा है। The customer behaved inappropriately and violently with the company staff. The current police complaint appears to have been hence filed subsequently against us falsely, while also mischievously dragging our celebrity brand ambassador Hrithik Roshan wrongly in it. We are cooperating with the authorities as per due process and evaluating remedial action. अब इस पूरे मामले की सच्चाए क्या है ये इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पुलीस बता सकती है। Bureau Report, Zoom, Mumbai